है अब है कि अज्व फ्रेंड्स कैसे है आप लोग वोपसव बढ़िया होंगे मैं बता दूं मैं भी ठीक हूं चलो सर अलेडी हमारा दो इंक्वारी इंस्पेक्शन में हो चुका है सघ विसे विसी कि प्ठेस कर सहे है तो सम से ख्राइस ब्रॉर्ट लेह चाहिए धिय Tul we बढ़िया सर सब्स्राइब जोर कर देना सर प्लीज अगर आपको अच्छा लगड़ा हो तो कमेंट करके बताना चलो सर सर और क्या क्या हमने पढ़ना है सर आज सर आज हमां पढ़ेंगे सर सेक्षिन दो सो तेरा सर ये क्या सर सरी दो सो तेरा सक्षिन दो सो तेरा सर ये क्या सर देखो सर फिल हीटिंग जानो इन्वस्टिएशन इन्टो इन्वस्टिएशन इन्टो कंपनी अफ़ेर्स देखो सर मैंने आपको बताया था तीन ट्रिगर पॉइंट्स है इन्वस्टिएशन होने के और एक ट्रिगर पॉइंट और है यहां पर क्या सर यहां पर में है मतलब सेंट्र ममन्ट चाहे तो इन्वस्टिगीसिंगी और देखी को यहां पर पास और फिर और एंफूर और एण हैन्वस्टिएशन कंप यहां पर sihसमा कि कि चाहिए प्लस इंटमेट टू सी जी को ठीके साथ सर और क्या दसर पॉलिक इंट्रस्ट में था सरॉ कर दो पिर और क्या सर रोषी इंस्पेक्टर की रिय्पोर्ट ती सरॉ इन तीन केस में यह था अगर सीजी को लगता है आ तब सरींवेश्टीकेशन का और देगा ऐसे नहीं देगा यहां पर क्या यहां पर अगर ट्राइबनल ने बोलेगा बाई तुम्हें इंवेस्टिकेशन करवाना है तो करवाना ही पड़ेगा cg cell अब cg अपोइंट करेगा inspector ट्राइबनल ने बोला ठीक है जा ट्राइबनल दीए cg इन्वेस्टिकेशन करहाओ अब देखो सर्व यही चीज पढ़ता है सथ्ट्राइबनल कब बोलेगा कि दो मैं स्क्षिंट सेक्शन 213 यही बोलता है कि रमेल कब बोलेगा हमने तो देख लिया उदर तीन ट्रिगर पॉइंट प्रस वन ट्रिगर पॉइंट से बट चौथ जो ट्रिगर पॉइंट सब्सक्राइब के द्वारा और आना चाहिए बट ट्राइबनल कब जाएगा सीजी को ओडर देने के लिए यह समझना है 213 में ठीक सर यहां पी यह आख ङसाइब से फिए पुलाइब यह से थीओ को हमने जाना है कि 210 में अंडेटरी सीजी में करवाना है और कभ ट्राइबनल कभ जाएगा सीजी पास पागल तो नहीं हांग डर्यून पास जाने के लिए इसर क्राइटेरिया है कि एक्ठिपनिनल लिगे ट्राइबना पास कि अब ट्रैमिल पास जाने के लिए ना सर तीन ट्रिगर पॉइंट से एक में ने देखा सब सैल तो वह ट्रैमिल जब जा रहा है ना तो ट्रैमिल के पास कोई आया बोले कि सर आपको सीजी को इंवस्टिकेशन ओडर देना तो ट्रैमिल पास अब अब हम घूंच जा रहा है n हो वू क्राइटरिया देखना है कि त्रै धानग Premal जब बात मैं CG पास जाता है पहले उससे पहले ट्रैशनील पास कोई तो जाएगा CG पास जाने के लिए है हम ट्रैशनील पास जा रहना वह क्रैटरिया देखेंगे हैं हापे तो ट्रैशननल में अंविस्टिगेशन ऑफ नबिकेशन ऑफ न अप्लिकेशन ऑफ न एप्लिकेशन high मेड बाई ओफ न अप्लिकेशनमेड बाई से किसके दौर मेड बाई कि वह दो हमने ओप सम्झा रहा हूं आप देखो मालो है ट्रीबिनल है कि हमने क्या पर दिगर यह क्या देगा सी जी को ओर्टर देगा ठीक जी को ओर्टर देगा साथ से घ्रकार का थे यह पहुंचने के लिए इसर ये process कहा लिखा यह वाला लिखा है 2023 में कि Tribunal पास कब जाएंगे किस किसμे ट्रैबंगल का पास जाएंगे हम तो सर देखो अगर कंपनी का सर ать सब्सक्राइऄ से कंपनी इंगां सब्सक्राइऄ में रॉंट र rear पॉला इन्वार सब्सक्राइब ंब सब्सक्राइब कितने नंबर लोग जाएंगए ट्रैमिल पास यह यो लोग है यह यह वाले यह पुसिस इस पुषिस कितने लोग जाएंगे ट्रैमिल पास ओर लेकर। तो देख वोई है basis on application made by सिर्ण वह मैं पर द्रैगन بعد दिया थी अध्यान फार चेजी पैस लिगा है तो और मेंबर्स होल्डिंग वन तेंथ ओफ टोटल वोटिंग पावर कि क्या है whichever is lower मतलब सर अगर कंपनी में हजार लोग है वन थाउजन लोग है और कंपनी ने आप ट्रेवलर पास अप्लिकेशन लेकर गए 101 लोग तो यही पर क्राइटरिया सैटिस्फाई हो गए सर सो लोग हुए ट्रेवलर पास अप्लिकेशन लेकर जा सकते है भले वह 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 टेंट अपनाट वोटिंग कापिटल होल्ट कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं बट यहां पर सर मालो ट्रेवलर पास अप्लिकेशन लेकर गए गए बट और क्या लिखा और वन तेंट अगर होल्ट किया हो गए मालो 99 लोग जो थे वह कंपनी में 110 कम से कम वोर्टिंग पावर होल्ट कर रहे हैं तो यह भी से कंडिशन साटिस्फाइब हो गया साइस पर कोश्चिंज अच्छे का इस कोश्चन में कर वाऊंगा साइस्टेइमेट के तो सब्सक्राइब मिनिम्मम क्या है मतलब हंडर लोगों ने मलो 110 करोड रखा है तो हो गया सर वन टेंट से ज्यादा है इसका वन टेंट क्या होता है हंड्रेट एक सो दस कर रखा हुआ है कोई बात नहीं 99 लोग है बट हमारा पेड़ तक बेटल तो 110 कर उस ज्यादा है तो यह सब्सक्राइब यह वन टेंट याद अदना स यहां इसमें समझाने का बात है कितने लोग सब्सक्राइब अच्छा समस्ते समान लोग कंपणी के कंपणी में 900 मेंबर से हुआ है सबस्वाइब अगांपणी का कमपणी शेयर कबिटल अगांपणी शेयर कपिटल है अस अनीज कम दिशिए लिमिट अहां हन्देट मेंबर्स है और वन टेंट अफ वोटिंग पावर वोटिंग पावर से वह पेड़ा शेयर कबिटा के बैसे सब्सक्राइब तो ठ रबkiem ट्रैमनु पर सुब्साइशन केतने लोग जा सकते हैं 100 सकते हैं मलूर इस केस में इस कंप्रणी में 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 किम्प लिए अप्लिकेशन लिक्रण के गये Highway प्रिम्पर्स के नहीं वह सेटिक स्फ़ाइब नहीं ले आ सकते अप्लिकेशन नहीं ले आ सकते हैं अब एक कंडिशन और दीवी नहीं है सर और वन टेंथ और वोटिंग पावर अब सपोज मानलो उस कंपनी का पेड़ शेक अपिटल हजार करोड था और यह जो 80 लोग थे ना 80 लोग सर इन्होंने 220 करोड और रखा था तो हो गे न सर्थ हजार करोड का वंटंग क्या होता है सब्सक्राइब नहीं है नहीं हमारे पास कंपनी में इतना पावर है यह वोटिंग पावर ज्याद आपना चैपसिटी रखते कंपनी में तो यहां सैटिस्फाइब हो गया तो सब्सक्राइब सब्सक्राइब करना है कोई भी एक सटिस्फाइब करना है हंडड़ भी सटिस्फाइब हो गया चलो अप्लिकेशन लेकर ट्राइमने पास नहीं सैटिस्फाइब हो गए नीचे वाला पूछेंगे क्या आपका वोटिंग पावर वन टेंथ जादा है वंटें से जादा वोटिंग पावर आपका वंटें से कंपनी अप्लों मिजरेटी बैसे वाले लोग अच्छे वालोग सब्सक्राइब है तो यह दोनों में से कोई भी कंडिशन सैटिस्फाइब हो गया ना तो हम ट्रैबल पास अप्लिकेशन लेकर जा सकते हैं तो सर्थ पहला कंडिशन यह था ठीकर सर्थ सबसे के इन केस इन केस नो शेयर गविटल है नो शेयर कैपितल है कि सुछेयर मिश्र पास के मिंबलबब केन अगर आपके कपनी में कोई शेयर कैपितल नहीं है तो शे पिछए वाला तो पीछी वाला अगर शेयर किटल नहीं है तो सेंपल वन फिट मभरम अब सपोस एग्जामपल कंपणी में पे कंपणी में मालो मालो 200 लोग तो कितनी लोग जा सकते अप्छी या सिंपल सर्ट 200 215 कितना होग है सर्कें 20 व्यूज अगरों ट्राइम पास अब्लीकेशन लेकिशा ड़े हैं तोड़एट्स जा सकते हैं बठपनी में सेंग अप्रफटक्ष मैं इसके लिए तो इस के एफई हें धिन बात अलग साथी जाती है देन 100 अधरक को देश्स फोटिंग पावर आ खिश्ट वोटिंग पावज है इसमें से कोई भी सैटिस्फाइए सर्विच विचेवरी जोवर मतलब कोई भी सैटिस्फाइए होगे आपका आप जो ट्राइब अप्लिकिशन लेके में अप्लिकेशन लेकर आप जा सकते हैं अब वी इंवेस्टिकेशन लेकर चाहिए तुखारक्षा यहां मुझा थो कि वो पीग्हेंस तो अब दो क्रिकाइज तू सब्सक्राइब करें थो वन फिफ्थ होने चाहिए बस member अगर company का share capital नहीं है तो ठीके सर सर ठाट किस क्या है सर tribunal may order on application made by any other person और इनी सरकम्स्टांसिस तो यह कैसर अब समझे यह थो इंपॉर्टें डेसा देख सब्सक्राइब हमने पहला में नमबर देखा कि share capital अगर होल रखाया तो मिंबर जा रहे है सेकेंड में क्या एफ शेर के बिटल नहीं है तो मेंबर जा रहे है अधर में अधर में गर्णब काशा रहे है अधर में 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 ओडर और अफ्लिकेशन में और इनी अधर परसन वहापर तो दोनों कि इसमें में में मिंबर यह शेर का पिडल शेर होल्ट अधर इसपोज को इन्शूरेंस कमपनी शबोस्ट कोई क्रेडिटर ठीक है तो यहां बोले अन्हेंट परसे मील पाझलो कोई बाहर का परसेंट कोई भाहर पसेंट न कंपनी आसेट नहीं है क्लिकर रह कोई ट्रॉल लिए और यही ट्राइनल ओर यहां पर आप इन्विस्टिकेशन करवाओ तो थीक है करवा झाल अब देखो कोई भी बहार पर संजा सकता है इन्विस्टिकेशन गड़ाओ बट राम न बोला कि तीन कंडिशन में ने से कुछ तो होना चाहिए मतलब ट्राविनल में ओर्डर और अप्लिकेशन मेट बाई इनी अदर परसन और इनी सर्कम्स्टांसिस दैट क्या क्या होना चाहिए ऐसा कुछ भी सर्कम्स्टांसे जो यह कोई परसन दे रहा हो बट दैट मतलब डैट मतलब अभी देखें आगे लाइन गजूंब को तो यहां पर टीम पॉइंट है डाट बिजनस है अब जो बन बैंक जा रहा है वह ऐसे हवा नियुक्त बास थैनल इंवेस्टिक पंपने में ज़ना जा रहे हो तुम पूचे वाइब तुम आए ओठीक अची बात तुम्हीं क्या लग रहा है कि क्या सोच के जा रहा है साथ तो यह ABC में लिखा है सारी है business of company is being conducted with intent to defraud his members or traders मतलब सर देखो सर बैंक कर गया ट्रैमने पास नॉक नॉक ट्रैमने बोला ठीक है कोई application लिए नहीं सर बट्रैमने पूछे का किस बेसिस पर तुम आयो तो उस बैंकर ने बोला कि जो बिगने सना जग्दी इसलिमेटर का company का वो जो conducted और रहा है ना वो intent मतलब defraud जो कंपनी चल ला ना वो fraud करने के बिस्किस के लिए किसको फ्रॉइब कर रहा है मेंबर्स को मतलब मेंबर्स का पैसा लगा कि कहीं और इंवस्ट कर रहा है यह मालों इसका कामी का बनाया इसने और निकल जाना तो बैंकर गया मालों फ्रीडम मैं बैंकर गया बोला कमपनी जो बनी है इसका इंटेंशन नहीं है कि फ्रॉट करना मेंबर्स क्रेटर का फ्रॉट करके पैसा लगे भागने का तो यह इस बेसिस पर कोई थर्ड परसंट जा सकते हैं कोई लिमिट नहीं है कि 100 लोग या कोई भी अगर यह हो रहा है कंपनी में ना तो बस उसको रोकने के लिए जल्दी से इनफोर्मेशन इसा है इनफोर्मेशन मालब बनाने में जो परसंट जो है ना इनफोर्मेशन यह इन अलग है फोर्मेशन इनफोर्मेशन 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 आप दा कंपनी और management of the company run कौन करता है company already we know that management करता है और management of company has been guilty of fraud सर मतलब सर सिंपल सा एक एक एक्जामपल दूँगा हमने जाना विजय मालिया ने क्या गरेंट कर रखा है अब क्या हो और ना दो हजार बाइस में विजय मालिया आई और विजय मालिया यह विजय मालिया आया बाहर से हसरा है और इसने क्या किया एक मालिया लिमिटेट बना दिया अब देखो क्या बुला गया है जो भी person concerned ना person concerned information जो यह company बना रिये ना अब दा कंपनी यह तो परसां इंफरमेशन ही अ परसं एंफरमेशन आप बना दी यह लाइन भूल जाना भी थो दो इसी अ फॉपलय सिंपल सेकें लाइन बुल ला थी। बैंकर गया फिटा बैंकर मेंकर वो जो मालया लुपय ने बनाई है वो फ्रॉट करके बैठाव है सर् पहले फ्रॉड करके बैठा हुआ है अब सोच हो ना विजय माल लिया कोई कंपणी फिर से बना रही है तो क्या सोच के बना रही होगी तो सिंपल सी बात दो चीज यहां देखा हमने कंपणी कंडक्ट रन कर रही है और दूसरा क्या कंपणी को फॉर्मेशन किया वही फॉरॉड प्रैक्टर इस बोर्ट रैक्टर में नीडव मोदी विजय अलिया यह सब लोग बैठे हुए है और कंपणी के जो फॉर्मेशन डगे हुए न यह सारे लोगी फॉरॉड रैक्टिविटि करती है सारे इन दोनों कास में रैंकर दोड़र के जा सकती है मालो कोई करिगर कि सार सार इस नहीं कैसे मना दिया है सब फ्रॉड वाला आद मीन लोको मिले वैस में या कंपनी फ्रॉड फ्रॉड है ठीक सर थर्ट के सर थर्ट के सर थर्ट के स इन केस ओफ इन एडूकेट इन्फरमेशन प्रोवाइड टूमेंबर्स इंक्लूडिंग इन्फरमेशन सब्सक्राइब सर थे खुझा तो यह क्या सर यह लोग क्या वैंब सर यह लोग वैंबर्स मा समझोड शेयरवडर्ट यह कौन वा सर यह वा MD यह वा managern अब क्या वा कंपनी मनेजमेंट रन यह कर रहे है असर आपको मैं बता हूंगा सक्षिन 196-197 इसमें पढ़ेंगे हम एक कंपनी लोह में कि इनको ना से प्रॉफित मिलता है सब्सक्राइब करना पड़ेगा अब देखो क्या हुआ मैं एक ओवर्वीव देता हूँ वहापे लिखा हूँ है मैकसिमुम 11% तक रेमेरेशन मिल सकता है सब मिला के रेमेरेशन जो होगा डायेक्टर्स को मिलेगा मनेजर्रेमेरेशन को वो 11% of net profit net profit not gross net profit after sub expenses तेक है यह मिलेगा 11% बनिया सर इसके उपर जाना है तो ऐसा अब कमपनी ने क्या किया ना कमपनी ने 13% दे दिया और एसर पास नहीं किया अब यह मिम्मर हाथ पे हाथ बैठे वे इन्होंने बोला कि कमपनी कमपनी जड़ा information देना में को कौन-कौन सा MD है इसने बोला Mr. A Mr. B and Mr. C कमपनी ने दे दिया अब बोला कमपनी कमपनी में को बताना कितने बोले जल मिले अब कमपनी ने दिया घी नहीं अब ये बोले हो गया आग बभूले बहुंत और हो के पास सब बहुंच गया प्राइबर पास्टिक है बोले कि भाई कंपनी हमेने इन एडुकेट इंफॉर्मेशन दे रही है और वह कौन सी यहां पर रिखाया सब इंक्लूडिंग मतलब वह भी इंफॉर्मेशन नहीं दे रही है जै डिलेटेड है मैंडिजर रिमॉरेशन से इग्जाम में कॉष्षन बन सकता है कि कंपनी ने अपना इंफॉर्मेशन दिया शेरोल ड़स ने मांगा कंपनी ने दिया फिर मांगा मैंजर रिमॉरेशन क्या कंपनी बाइन बाउंड यह जाके इन्वस्टिकेशन का ट्रेमलर को अप्लिकेशन मीं दे सकते हैं ठीक है तो in case of inadequate ऐसे बना सकता है क्योंकि यहां पर सेपरेट इस्टेड में लिखा हुआ है से स्टेडी मैं इंक्लोडिंग मैंनेजर रिमरेशन तो यह सब मिलें आपको सब्सक्राइब रिम्रेशन नहीं सकती है नहीं मैंभर्ज का धुड़ा ठॉड़ा ठॉडदा आता है क्योंकि 11 परसेंट नेट पॉफिस तक तो कोई दिक्कत नहीं है दे सकती है शेडूल में भी लिखा है और 197, 196 यह सब भी बोलता है बट 11% से उपर गया ना सर तो याँ दखना कंपनी लोग में लिखा हुआ है कि अब क्या होता है मेंबर बोले कि या तुम दे नहीं रहे हैं कि तुम भाई फ्रॉड रोड कर रहे हैं मतलब 11% के जगा 13% 25% दे रहे हैं रहे हैं तीक है सर इसके बाद इसके बास है कुछ नहीं है सर ट्राइमिनल क्या करेगाएं एनलेसिस करेगा लगो जोडी नहीं ही है यहाँ पधी अब यहाँ पर क्या यहाँ पर ट्रैमनल लांट सिसक्रेगा ज्ञक बाउंन नहीं सब्सक्राइब करें करें चीन नहीं करें कि क्या और पोइंट हो सकता तो यहाँ पे स्टर राम श्याम कुछ भी ऊसकता एक राम लिमिटेड को नहीं हो सकता राम लिमिटेड कोई असर्ट रम लिवेस्टिचन देखो गें यह से दिमांग बठा लेना ठीक है सर चलो इसको तुम्हें कवर कप करता हूं थोड़ा क्या क्या देखा सब्सक्राइब कि ट्राइबन पास कब जा सकते हैं इफ शेयर कैपिटल तो इंपोर्टेंट है इंपोर्टेंट है चलो मैं एक आपको एनलसेस करता है इफ सब्सक्राइब क्या ओट लगहें सब्सक्राइब करते हैं, मैं भी सबनेल्स हुआ अग्याक बता है है यह कहां गहें यह कियो एक है के सीजी के पास है अब सीजी के पास जाने के लिए एक लिसीजी इन्वेस्टिकेशन अब देता सब्सक्राइब 210 बोलता है यह जो देखो सीजी के पास जाना मतलब 210 यह का सीजी के पास बोले सीजी सीजी हम 100 मेंबर्स आये आपके पास अप्लिकेशन लेकर और हमारा वन तेंट और वोटिंग पावर भी है अब बताओ यह एक्जामनेशन कोशन से मैं डिसकास कर रहा हूँ क्या सीजी इन्वेस्टिकेशन ओडर देगा क्या सीजी इन्वेस्टिकेशन ओडर देगा है सोचो सर सेक्शन 210 में क्या बोलता है यह बात तो है नहीं सेक्शन 210 में सेक्शन 210 में बोलता है कंपनी को या सर SR पास करना होगा यह 110 की बात है तो ट्राविनल पास जाना तुम अब देखो मैं यह लिंक करा रहा हूँ सब्सक्राइब कंपनी को SR पास करना पड़ेगा प्लस इंटीमेशन देना पड़ेगा सीजी पूछेगा तुमारे कंपनी में कितने लोग है यह बोलेंगे कंपनी में 1000 मिम्बर्स है तो सीजी बोलेगा भाई 75% लोग मतलब SR मतलब 750 मिम्बर आने चाहिए मेरे पास आ रहे हो तो सीजी के पास आ रहे हो तो यह बोलेगा सर लिखा वाता है लौ में 100 member भाई बोलेगा चल निकल यहां से अब यह लोग मायूस हो गए 100 लोग अब यह 100 लोग यहां पर सर नहीं आ सकते यह question है examination का but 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 sir यह 100 लोग यहां यहां नहीं आ सकते तो याद रहना सर एक्जामनेशन कोष्टन है पहले पूछेगा सीजी आप 75% ऐसार पास की हो वो बोले का नहीं अभी निकल यहां से मला सीजी के पास 210 में आ सकते हैं वो लो मायूस खड़े बट उनके पास एक दर्वाजा खुला सर 213 में क्या लिखा हुआ है आओ मेरे पास बोला कि आप 100 मिम्बर से आप एसार पास भले भी मत करो आप 213 में आओ ना अब ट्रैमिल को मौका दो सर सीजी हो सकता है बीजी होगा नहीं सुन रहा हम आपकी सुने कर रहे हैं अब क्या करेंगा अब ट्रैमिल को लगेगा इन्वेस्टिकर आना है तो यह सीजी और देगा अब अब सीजी सैल अब यह लोग बोलेंगा और भाई आगया स्वाध हमें यहां भगा दिया तुमने अब देखा तुम आपना ओर कर दिया इस्पेक्शन का तो यह यहां देखा दना सर चीजी के पास वही लोग जाएंगे जो एसर प्लस इंटीमेशन कर रहें सीजी को बट अगर हंडेड मेंबर्स वाले कंसर्ट है वो ट्राइबनिल के पास जाएंगे यह तो यहाद ने एक्जामिनिशन कोशन आया हो अज़ा तो यह मत लिखे आजना कि इंवेस्टिकेशन नहीं हो सकता है इवन हाँ 210 में नहीं हो सकता है 210 में साफ साफ लिखा हुए ऐसर बट 210 छोड़के 213 में हो सकता है सर अगर अप्लिकेशन हंडेड मेंबर्स लेके ट्राइबनर पास पहुंच जा और ट्राइबनर अपना इनलसिस करके CG को और देदे यहा मैंने कोश्चन डिसकस की आपसे और बहुत इंपोर्टन कोश्चन ही है यहां पर हम 100 मेंबर्स लेकर जाएंगे सीजी में थपर मारगे भगा देगा बट हम रोहेंगे नहीं हमें हमारे पास 213 दर्वाजा खुला हुआ है जहां पर ट्रैमिनल के पास अप्लिकेशन जाने क प्लिकेशन और पास करना उसको इसको कि अपसफ़ ये क्लियर होडाइन को च्केशन थोड़ा इंपोर्टन है सब्सक्राइब थोड़ा अब चीग है चलो सब जोखें बहुत इन्पोर्टन्ट है कि 213 और 210 में लिंग जाए 210 में में जाते 210 में जाते 210 में प्रेक्याइन बरिया सर आगे बरते हैं यह बहुत इंपॉर्टेंट था सर नेक्स्ट सर नेक्स्ट सेक्षिन तो मैं सेक्षिन सेक्षिन बाइस चल ला हूँ और आम से सब कुछ होगा दोसो पनदा तमने कवर कर लिया सर बस 220 खतम करेंगा और कल आवाँ चैप तक हटम करेंगा और कल से चोड़े चोड़े सेक्षिन ज्यादा कुछ है नहीं आज 220 खतम करेंगा सर माँ टार्गेट अज यतना नाइम लगे यह तो 220 तक खतम करेंगे आज आम से एक्जांपल के सा है सब मतलब सर चलो बताते हैं इतल सर जकदीश लिमटेंग्र में और कुसर क्या बोलना है है यहाँ बस दो sentence आपको जाना है सक्ष pos Listening सर्यांभी अबना है से यह कोन है से सर जकदीश लिमेटेंग्र क्या बोला हैसे इन्वस्डिकेशन इन्वस्डिकेशन कर रहे है soaking कर रहे देखो मालो इसके shares 1 lakh है कितने सर 1 lakh shares है और मालो ये कोई company है company का नाम में है मालो Mohan Limited इसका कोई member है इसका नाम है सर Sanjay और इसका नाम है सर आशुतोष Mohan Limited का डारेक्टर समालो डारेक्टर है समालो एक्जामपल अभी डारेक्टर है क्या नाम है सर Sanjay जो डारेक्टर को थोड़ा contradict हो जाएगा Employee समालो कि कोना सर Sanjay और आशुतोष किसके मोहन लिमिटेट के है यह कौन है जग्दीश लिमिटेट यह किसका शेर है एक लाग अब इन्विस्टिकेशन किसका चल ला है इन्विस्टिकेशन चल ला इसका विभेट쪽 फकल परफॉयह नहीं हो सकता इंस्पेक्टर एक इंडिविजाल सकता ठीक है इंवेस्टिक कासरraktर राएं यह मनूँ यह सी जी बोला इस पक्टर इसकेक्टर जा व एके इस कंपनी ना यह करने का दा ख्यूम अब देखो ओनर्शिप के रिगार्डिंग सेक्षिन है क्या बोला देखों कंपनी के शीर्स कितने है एक लाग अब देखों 50,000 शेर्स कि संजय होल्ड कर रहा है और 50,000 शीर्स आशुतोष होल्ड कर रहा है कि संजय कहा का मुहल लिमिटेट का इंपलॉई है बट इसके 50,000 मतलब आधा शीर्स 50% शीर्स यह यह संजय होल्ड कर रहा है और 50% शीर्स आशुतोष होल्ड कर रहा है ठीक है कि शीर्स वाले को मिलता क्या है बाद में डिविडेंट कि यह प्रॉफिट जो समाइल लोग ठीक है किनको मिलेगा मालो कमपनी शेयर्स प्रॉफिट का डिविडेंट कमाईगी तो इनको मिलेगा बढ़िया सब्सक्राइब और करता है लिंक मालो एक कंपनी और है कंपनी का नाम है कुंदन लिमिटेड इसका इंप्रॉई है सर रगू है अब यह क्या करता है न सर सर रगू क्या करता है न सर यह जो कंपनी एन सर इसका पॉलिसी मेकर या डिसिज़न मेकर समभ़़ लो अब देखो सर इंस्पेक्टर आया इंस्पेक्टर आया और कंपनी जगदीश लिमीटीड है अब इसका शेर किसने के ओलट कर रखे संजय ने आसस तो जह मुहन लिमितेड मैं कर रहा है कंदन निम्त्रीट कर में अंदर कुछ नहीं रहा ہी 완NING नवर लग़ें कमनी का ना कंपनी का इतल सब अब कहां तर रहा दो इसने सीजिक निवो लॉकी इंसपेक्टरर जाओ इनिविस्टिकिशन करौ की कंपचा की आप्राओ जो ट्रिक्टिक में कंपनी को से वह फॉनिश्प की पारइब इन बलब सिंपल बोला इन्विस्टिकेशन अफ ओनर्षिप और शिप कैसे सर ओनर्षिप में क्या कैसा ओनर्षिप में हूँ आड है फाइनाइशली इंट्रस्टेट अपर कंपनी जैसे नहीं होता है सर्थ मंडर कि यह और ने किया सक किसी और पर जारा है पता लगाओ कि कौन करनuber फाइनशली माई निकूसी कर राहे कि इसकुष कि ऑफाइनशली इंट्रस्टेट अट घुड़ों था कि ये मालो हर्याना में बताव यह मैं है इधार फाइनशल इंटरस्त ही दो आख तो यह तो जाओ पता लगाओ कि इस कंपनी के शेर्स किसने करकेस नहीं होल्ट का किया किया फाइंशील इंट को एक शीर इस नहीं होड़ा चुछ तो अश्च रस हिम जार्थ मिले ऐत तो तो पता भी दिवियरंट टीन सबनीर कुछ बोल भी नहीं रहा है कमपनीग मैपनी सुधार रहा है यह प्रफित होड़ा है तो फ्रॉट्ग रि लागा हो कि कौन-कौन financial interests उस company में कर, financial interest है उस company पे, किसका financial interest है उस company में, और कहीं बेटे वे उनको पूछ ताच कर क्या हो, simple, और क्यासर? और क्यासर? और, और, सद्धिकों. और, who are able to control or influence the policy इस्केवाइब नंत्रैम्ट जानना चाहती एक है मैं इनकी में में लोकॉन है मैंजमेन तो ठीक है रन कर दो नर्स का बिजनस का चलाने वाला ऐसे चलाने वाला इस rumors अधर सी होता है उसको भी लेकर चलो भाई तो में पता लगाओ कि ओनर्शिप किसके पास है विज्वर सब्सक्राइब अब नहीं नहीं सुधार नहीं हो तो ऑनर को पता लगा बहुत कुछ पता लग जाएगा में जो हो ना बेस पता लगता है ना ओनर कहां से मलब ओनर कौन को नहीं उसे पूछता करना बहुत कुछ पता चल जाएगा और सर क्या बोला कौन कर रहा है तो पता लगाओ कि कंपनी के कौन कर रहा है कोई पॉलड कर रहा है कौन पॉलिसी कंट्रोल कर रहे है यह रगूड करता है यह रगूड करता है इन दोनों को पता लगाओ तो 216 सर यही बोलता है सर इंविज्टिकेशन करो किसका सार? Who are the financial interest of a company? ठीक है? इन success और failure failure भी हो रहा है तो भाई चार सास वीज़े डिविडेट ने मिला है loss में जा रहे हो तुम भाई owner हो कंपनी में सुधार हो कंपनी के management change कर वा हो या success हो रहा है तो हो सकता है और पाले सिर्ट में पता लगाऊ को एंगा विए विग्सी रोप इंको इंस्पेक्शन रूप नियुक्स तो थीक्षा रोग इंगाऊ इंस्पेक्शन तो थीकर सॉफर में इंवेश्टिकान से पूछ दो सर्फ फूछ रोग पैठाओ उनको जो करना किरो समन में लोग समनों तो दो सुलम यह जा सर पड़ो के लाइन पूरा यह नोट्स में पूरा लपा यह पास यह समझ जाना सरी है और यह दो लाइन तो सापको समझ नहीं है सर वहार फानेशल इंट्रस्टेट और वह एबल टू गट्रोल दर इंफ्वेंस पॉलिसे डिसीन मेंकिंग इंविस्टिक अब देखो इसी में साथ cg also determine एक चीव बताना नाता हूं इस में सब सेक्टिन का पाटा cg also determine scope of investigation and it includes and and it includes 10 year of investigation matters to be covered we audit we audit we audit सब्सक्राइब करने के लिए आपको इंस्पेक्टर को बोलेगा भाई तुमको एक स्कोप मिला है इस स्कोप इस दाइरे मेरा के इंविस्टिकेशन करना है ऐसा नहीं हो कि पता चला तुम किसी कंपनी को उठा के लिए उसका फानेशन इंटरस्ट भी नहीं हो तो यहाँ पर लिखा हुआ है तुम दो साल इंविस्टिकेशन करोंगे तीन साल करोंगे यह बताओ यहाँ पर ओलरीडी सीजी बतायाँ असल तो सीजी के स्कोप बेगा जैसर और इसकोप में क्या असल एक दाइरा है यहाँ तोंको इतने टाइम में यह इतने ते मैंटर्स को चेक करना है इंसपेक्टर की इंसपेक्टर की लिए इंस्पेक्टर के लिए इंस्पेक्टर तुम्हें किस दाइरे में रखके काम करना है आप स्टेंडर कांफिर्मिशन नहीं लिए सकते आपके स्कोप में लिखा होगा यह मालोग स्कोप में लिखा आपके IT पॉलिषी चेक कर सकते तो आप आप पास जाके नहीं बहुत सकते भाइपनी पॉलिषी लिखा लेगा एक टाइम प्रेड लिखा लेगा और क्या-क्या मैटर्स लिखे रहेंगे मालोग बोला कंपनी को कि फाइनिस इंट्रस पता करना है तो एक्विटी बार में देखो देखो और भी मैटर्स कवर्ड होंगे इसके अंदर तो यहाल बस इतना लिखा मैटर्स सेक्शन 217 देखो यहां पर क्या सकते हैं यहां पर लिखा वाया है कुछ नहीं है मतलब कुछ नहीं है सब्सक्राइब देखो सब्सक्राइब मैं आपको सेक्शन बताता हूं इस सेम यह सेम लगब लगवे सारा सेम जो पता रिता हूं यह सेक्शन 207 सब लगब लगवे सेम इसर क्या बोला सब सब पावर इंस्पेक्टर सब्सक्राइब सब्सक्राइब नहीं तो पावर अफ इणस्पेक्टर ही थासर सट कौं सब्सक्राइब सब्सक्राइब याब यहाब इस क्या पावर इस इं पसर डाइब और क्या लिखा देखो स्यम्हाइग कर दिया यह गोई कोह स्यम्हाँ पूछा तो पौइंट को लिखक आने हैं सर आशार सर याद इन है से सिंपल ड्यूटी ओफ या पढ़ाव और धूचा थाइम यह तुड है इंस्पेक्टर को इतना दिये थे वहाँ पे एससेंस दिये थे भाई यह तो इसको तो और अच्छा से एससेंस दो तो सिंपल भी एसक्षिंशन साथ छोटे यही पॉइंट कुमा के बोला है वह दो साथ वाली कि तुम यह तुम्हारी जो कंपनी का ओफिसल इंप्लॉई है न कि उनको अस्टेंट देना पड़ेगा इस्पेक्टर इसक्टर ने बोला भाई यह बुक्स वेकान ला थो नहीं दो गए तो ऐसे नहीं भाई तुम्हें इंस्पेक्षिंशन इंस्पेक्टर को ना सिर्फिटे ओर फायर और यहीं है सर तो सब लगन्झ लबसाइध भार सेमी पआवर और सेमी है सर इसको तो वहरा आगे नियुच उसने में इसके कले अगगी इसको फटलो होली पिननकना है इसका रेडिंग मालने इसका रेडिंग मालने आसर इसमें कुछ है नियुक्त बता रहा है आप डाइस समझ जाओ ना सब्सक्राइब क्या बता हो लिस्ट इंपोर्टेंट पावर को कभी नहीं पूछता पूछे आपको यह डाइस आना चाहिए और क्या सब सब्सक्क्राइब यह म最近 सब्सक्राइब क्राइब हेडिंग जाओ सर्व प्रोडिक्शन अफ इम्प्लोईज दूरिंग इंवस्टिगेशन सर्व मतलब सर्व मतलब इम्प्लोईज पर लाठी बरस रहा है अम उसको जाके कबच बचा देंगे ऐसा है नहीं सर्व सुनो क्या है एक सेकंड सर्व सब प्रोडिक्शन अफ इम्प्लोईज दूरिंग इंवस्टिकेशन देखो ये कौन है ये जगदीश लिमिटेड है इस कंपनी में फ्रॉड किया माल लो माल लो फ्रॉड किया एम्टी मैनेजर ठीक है अब क्या वसर अब क्या वसर सुनतो जो जो बोलाई उसको सुनते जो मैं लिखे हुगा अब क्या वसर सा investigation हुआ company का ठीक है? and employee से पूछता चुआ देखो पूछता सबसे होगा company में employee से क्या हुआ sir simple simple से मिलो inquiry हुआ inquiry हुआ अब क्या होना sir एक employee है सा था Mr. Mallow ये मलो Mr. C Mr. Seeda इसने क्या क्या sir सर इसने सब सच भोल दिया किया sir so सब सच भोल दिया कि क्या बोल दिया हाँ ये MD अना ये MD मिला हुआ था सर्य guide manager मिला कभ सर्दीय नियन상을u employee क्या किया सब सच भोल दिया हाँ सर्य guide ये MD ने सर्य 200 क artifacts 200 कंच मैं ये MS सब बोल दिया जगदीश लिमिट्डिटेड का जो सारा मैडिमें था यह इसको बोला तो बाहर मिल तो बाहर मिल भाई तुम बाहर मिल तु में तो अपने कंपनी में काए त नहीं है जिस घर का नमा खाया शोमें अभर किया ठीक है यह बोला तू बहर मिल अब सबसे पहले हमें जानना है कि सब्सक्राइब इंस्पेक्टर के पास माले मिस्टर सी नहीं बताओ तो हम तुम्हें जेल में ले जाएंगे मिस्टर सी बोला सर बताएंगे सब्सक्राइब अब यह बात इसके मैंजमेंट जगदी स्लिमेट को पता चली इसने क्या किया जगदी स्लिमेट इसको बोला यूर फायर भाइ तुल निकल टू घर कई तुल घर का बेदी लंका रहा है टाइब कर से निकल pregnant अिकाल दिया Capital house इसको मिलता यहाँ प्रोटक्शन अब नहीं निकाल सकते सरी pear- compqIy s s employee koo?」 अगर जिस Improyन Assistance दियाना company में उसको नहीं निका सकते तो फहार सर वर्डिंग जानो Two Hollywood किया है यह है सयसमा क मेंसर पछिर सूना कि यहाँ पर इसका protection मिला है ठीकिस देघृ आज पो पडिंग क्या से in case of in case of discharge और suspend suspend का वोता सा temporary होता है any employee ठीक है या यह वर्डिंग या दाना सा जो में लिकवाना हूँ discharge और suspend सुनते जाओ पहले जो लिकवाना सुनते जाओ या reduction of rank of any employee या removal मतलब सर्य यहाँ पर reduction मतलब सर CEO से उसको क्या कर दिया normal employee बना दिया कहाँ CEO था कंपनी का कहाँ normal employee बन गया सर कंपनी ने क्या किया सर उसके साथ कंपनी ने क्या किया सर साथ उसके employee के rank में reduction कर दिया सर क्यों सर क्यूंकि इस employee ने सर उस CEO ने सर मदद दिया था investigation में ठीक है या क्या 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 डाइट निकाल दिया बोला CEO कर दिया उसका या remove कर दिया तीसरा क्या क्या सर to change in terms of employment at his disadvantage सर मतलब सर सिंपल समझो salary per annum 60 lakh से 20 lakh कर विया मतलब किस ने किया सर उस company ने किसका किया सर उस employee का जो assistance दे रहा है इंस्पेक्टर को कंपनी बोला तेज बन रहे हो हमारे घर के लोग हो तुम और तुम इंस्पेक्टर का assistance दे रहे हो उसको गलत जब कर रहा कंपनी में डड़ी वी है कंपनी अपने इंप्राइब को बहाई हम सब मिले वह है तुम सबने पैसा कमाया है बट एक आदमी था मिस्टर सी उसने नहीं किया था अब सबसको धंकार है भाई अब मिस्टर इंसपेक्टर गया को डिना कुछ बोल के न अब हमपने हं क्वोल धिया कर देंगे इसा क्या प्रोटेक्शन लोग इसको दिखो सब क्या प्रोटेक्षान दिया दिया और यह तीन के सब तक नहीं कर सकता है देखो मलब क्या in case of discharge or suspend your reduction of rank to change in employment मतलब 60 लग से 20 लग CEO से remove कर दिया reduction कर दिया या suspend कर दिया temporary 5 मेने के लिए ठीक है इससे पहले क्या सर इससे पहले क्या होगा सर देखो यह इससे पहले सुनो सर अ दिया है एपर को पुर ये पुर्ड रसस में przy 32 descriptions u भीर पुरे सिंutने वासर तो नहीचे से लिए दिया क्या है आप कर क्या होगा आप कर दिया हूज आप से लिए पर से लिए। है ठीक है मतलब सर, मतलब सर अगर तुम किसी कंपनी में کसी इंप्रॉई को सस्पेंट करोगे रा कि तुम की कंपनी में किसी इंप्रॉई का ऐ Gimme करोगे से कि या उसका डिस अद्वेंटेज्व करदो रभी अगुछ भी शेजर장 कर दोगे तो एप्रूब लेना पड़ेगा भाई कम्पनी तुम्हें बट सर सुनों सर अब देखो सर यह तो ठीक है सर ट्रैम लेना पड़ेगा बट सर भी ही तो बोलन सर प्रोडिक्शन ज्यादा दिंगा नहीं है सुनों क्या क्या सिर्ट इस कम्पनी ड़स नट रिसेव अन्य आद रिसेव ज्यान समयर्ण बट से बस्ताए ने से प्रेंगा रिद्गा कर दिसी व क्यास कर दिम पर्धिक कर दो कर देखो टीक है ठीक है, then company may proceed, सुनों बताता हूँ इसको मैं, to take action against employee, सर बताओ सर यह क्या लिखा है सर आपने, देखो, example लेकर चलता हूँ, ठीक है, यह जगदीश था, इसका जो था यह employee था, इसको क्या करना था सर, इसको हटाना था सर, बहुत इसका न सर, rank reduce करना, तो मालों CEO से employee बनाना था, normal employee बनाना था, अब जगदीश लिमेटर ने क्या किया, इसने क्या किया सर, इसने ट्राइबनल को application दिया, देखो लिखा हुआ, section मैं देखो, ट्राइबनल को application देना पड़ेगा, पीछे क्लिक section लिखा हुआ था, कि तुम किसी का discharge ने कर सकते, suspend ने कर सकते, reduction rank ने कर सकते, chain term ने कर सकते, approval of terminal required, approval of terminal is required to take action against the employee, अगर तुम किसी employee against action ले रहो ना, तो approval of terminal required, जहुरी है सर, ट्राइबनल से बहले पूछना, ठीक है, बट मानलो ट्राइबनल पर सब्लिकेशन डाला, और तीज दिन, निकल गया, ठीक है, अब क्या हो सकता है सर, तीज दिन निकल गया है, कंपनी, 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 कंपनी में, proceed to take action, अब कंपनी बोला कि हाँ, अब भाई इसको निकालो, ठीक है सर, सर देखो, कंपनी निकलने से पहले ट्राइन से पूछेगा, ट्राइम निक पास कितने दिन का टााइम है, यह सेक्षन नाम के लिए बस प्रोटेक्शन आशिए, लिके सिक के अप्लिकेशन दिया है, इसलिए सब्सक्राइब आपकेशन दिया अप्लिकेशन दिया कि मिस्टर मालुष का मिस्टर सी नाम था मिस्टर सी का CEO से इंप्लोई कर रहे हैं प्रैमने को अप्लिकेशन मिला थीज दिन बीच गह आ पचास दिन हो गया ठीज सुपधित ऊप्लिकेशन आफ डीन नहीं बोल दिया था सक्षां भी नहीं नीकाल इसको अगजैने है तुम्हां नहीं निकाल ना इसको अब क्या होगा धिको हमें यह जानेंशन प्लिकेशंद आ किसी कंपनी में इम्वाई को निकालने के लिया दो निकालने लिए यह सब्सक्राइब करना चाहरे है तो सब्सक्राइब करना चाहरे है सब्सक्राइब करना चाहरे है अब अब ट्रेविनल से नहीं पूछना कंपनी पास पावर आ गया कि हां भाई तुम्हें निकास सकते हैं बट अब समझों कंपनी था जगदीश सक के स्टडी बनता है यहां से आ दखना यह था ट्राइबनल इसने बोला सैलरी किसी का एक सालरी सिक्स्टी पर एनम से फुर्टी पर एनम करेंगे हैं ठीक है ट्राइबनल ने क्या किना इस पार ट्राइबनल ने ट्वेंटी एट डेज में और दे दिया कि नहीं करोगे तुम सिस्टी पर एनम से फुर्टी पर एनम ठीक है अब सोच ना सर अब यह बंदा मालो कोई मिस्टर सी यहां पर आके मिस्टर सी हासर आया है अब यह मिस्टर सी का परफॉर्फॉर्मेंसी खड़ाबता सर अब यह बोला वह ट्राइमनल तो मेरा मजद कर दिया याट गजब ट्राइमनल तुम साट लग से मेरा 40 लग सेलरी नहीं हो दिया मैं तो परफॉर्मेंस खड़ाबता मैं तो दस वज आफिस आता था चार वे चला जाता था तुमने तो मेरा सेलरी का हाइक भी रुकवा दिया बट यह सर बट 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 कंपनी के पास एक पावर और अब देखो सर यह तो भाई यह तो मज़े ले लिया कंपनी करने देंगे तुम्हार हम साट से चालीज बट सर देखो क्या लिखा है देखो एक तो ट्रैमने को ओर्डर नहीं आया तीस दिन में तो सर वो डीमड एकसिटेंस हो जाते हां कंपनी कुछ भी कर सकती है बट ट्रैमनल ने बोल दिया ठाइस दिन में अब कि तुम कंपनी नह इस कमपनी इस्ट्सपाइब विट अब्जेक्शन किसके दो अधर यह सर ट्रैमनल रेस्ट बाई राइब करने वाल ले टिन मतलई तर अबिश्टेंट किया नहीं सर इससे कंपनी क्या आइस या अपनी दिससाइब ले यारी तो एम्पलाई सीयो मेरा चाद दस वाजा था दिया तो चलो यह फ्रोड इन अपका मजद नहीं कर रहा था हमें कुछ फ्रोड नहीं बोला था यह बंदा ऐसा था था कि जो 40-60 लाग डिस ड़स्वार नहीं कर रहा है कंपनी का अब आप रहा है किसके दोड़ा objection raised by tribunal, it may, मैं लब कॉन सर, it मतलब company, company, company may prefer, prefer, and appeal, क्या sir, appeal, sir, किसको sir, appeal, tribunal से बड़ा कौन होता है, sir, tribunal से बड़ा sir, appeal, tribunal से बड़ा sir, appeal, tribunal, and decision of appeal, tribunal is final and binding, appeal, tribunal ने बोला कि भाई, 60 लग से चाली से होगा, तो company को होगा sir, अब इसके उपर कोई appeal, फिल नहीं जाएगा sir, appeal यहीं तक है sir, बस, tribunal बोला नहीं, भाई, साट लग से चालीस लग, मनलोग साट लग सालीस से नहीं हो सकता, तो नहीं होगा, ट्रैमल अपले ट्रैमल अपले ट्रैमल अपले ट्रैमल है, मतलब sir, एक समझे, sir, company क्या sir, ट्रैमल है पास, मनलोग तीज दिन, not in 30 days, तो यहाँ पर जा सकता है, अपले ट्रैमल, यहाँ पर क्या है, यहाँ तो डीम दो जाता है, तीज दिन में नहीं आए तो डीम, और साट एक बात सोचो, एक बात मैं आप से पूछता हूँ, ठीक, कोश्चन सा, एक्जाम में आता है sir, अब एक बात सोचो, ये ट्रैमिनल था, कंपणी फर्स्त किसके पास गया था? कंपणी फर्स्त गया था, तीज दिन में ट्रैमिनल पास. यहाँ पर आया, इम्प्लॉई के खिलाफ। इस कंपनी के खिलाफ तो तो कंपनी एपिलेट ट्रैमिल पर जाएगी अप्यश्ण लेकर है हमने पीछे देखाना सर कंपनी एपिलेट ट्रैमिल पर जाएगी बोलेगा पिलेट ट्रैमिल ये ट्रैमिल में जो अबिक्षन दिया गलत लग रहा है मैं को बट मालों इंप्लोई के खिलाफ आगई मालों ट्रैमिल नहीं बोल दिया कि हाँ साट लाग से चालीस लाग पड़ आप उल्ला सकता है इंप्लोई बोसकता प्लेट ट्रैमिल ये ना कंपनी है ना को ए्ट राद ट्रैमिल इसने क्या किया साटे चांप यहाँ सकती है यह पर हम यह देखाई ओडर बोले वह स्टाप यहीं पर स्टॉप है बलाइब इंप्लोई को बोल दिया साटले चालीस लोगे अ लाइब बोल दो निकाल ले तुम निकल रहा है तो अपिलेट रामल यहां नहीं जा सकता है 218 में तो नहीं जा सकता है तो अपिलेट ट्राइल पास अप्लिकेशन लेकर हैं तो यह समझना साथ को दो सो थारा से प्रोडेक्शन अभी एंप्लोई यही तरस है सक्या तरस है एक वास्तों रिवान गासो बढ़ा हो गया सब्सक्राइब कंपनी किसी भी एंप्लोई का दू अप्लोई अप्लिकेशन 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 नहीं आया तो सब्सक्राइब कंपनी क्या कर दिया सकती है अठाइस दिन में दे ओर्डर कि साथ लग से 40 लाग परेनम होना है तो साथ लग से 40 लाग परेनम नहीं होना है या होना जो भी है कंपनी खुश नहीं है कंपनी कहा जा सकती है अपिले लिए पाल जा सकती है अपिले ट्रेमिल को जाता है कि यहां पर मैंने बता दिया आपको ऐसे से कंपनी यहीं पर स्टॉप हो जाएगी इंप्लॉई खिलाब कुछ भी नहीं जाएगा आगे कंपनी अब्जेक्शन कर सकती है ट्रेमिल को और को भी कहां तक अपिले ट्रेमिल तक बढ़ी यहां सब्सक्राइब क्लास को अराम से ट्रेम बढ़ा के समझाना हो इससे क्लिर क्या समझाओ आपको रिडिंग लगाऊंगा तो आप बोड़ो जाओ अब नीद आ जाएगा आपको रिडिंग लगा तो आपको कोशिस कर रहा हो ना आपको लिंक कराने का शैप्टर को चलो इस माइट राई होप सो अपको इनवेस्टीशिन को तो रहे है पहले है अब इन्वेस्टीशन कैसे कर तो और पता लगाया हमने अब इंप्लॉई को म Depending कि Western वेट लोगो में धुछ चुका, किया निद्गीज़ कि करना होगा, खल इफ जा कर सकता है, क्या क्या करना होगा, यह सब देख रहा है, अब क्या भुलाई सर। ऑवर ऄ इंस्पेक्टर मैं कुक ऑज्छंत आ और एनन्वेस्टिगेशन into affairs of related company देखो कुछ नहीं है सर खुछ नहीं है देखो बहुत से अनाम से सेक्षिन है सर क्या बोला है क्या बोला है सर इंस्पेक्टर के पास पावर है किसके पास सर इंस्पेक्टर के पास conduct investigation किसका सर किसका किसका related company sir related मतला हम holding subsidiary subsidiary टीक है Hello सब्सक्रांइटरेय बहुत है इसक्र बिअनपर इन्वेस्टीकिशन चल ला है कि इस पर बらい इस पर आपर इन्यटडर कर सकता है इस पर má 오른 इंवेस्टिकेशन कर सकता है सर यहां पर पैसा घुम ड़ा हो यहां पर ठीक है अब देख सर क्या बोला सर सुनो मैं एक डीर्ग्राम मनाता हूं आपको ठीक है सिर्ग यह माल लो है बॉल्स लिमेटेड क्यों है सर बॉल्स लिमेटेड अभी चल ला है सर माल लो financial ये कौन से चला है सर 2021-2022 सुनते जाओ यहां सब बुल्स लिमिटेटर हटा देते हैं सर ये समझ जाओंगे सर इजी हो जागा सर चैप्टर इजी हो पास ये समझ जो सर क्या है सर ये कौन सब बुल्स लिमिटेड 2021-2022 इसकी माल लो subsidiary है Fox Limited ठीक है माल लो एक फॉक्स लिमिटेड कब सर कब सर 2020-22 में अब समझो सर इंवस्टिकेशन जोड़ी है 2020-22 का हो इंविश्टिकेशन यहां कभी दो सकता है सुनो यहां के अब यहां को हमने अब स्टार्डिंग जाता हूं सर यहां पर क्या होगा यह माल लो 2008-2009 कंपनी ने क्या किया बुश्टिमिटेड इसने क्या किस आओ सी-4 एंव्जिटी-7 फाइल किया इस बिस्टिकेशन पर क्या होगा सर इस बेसे पर इस पर कॉल फॉर इंविश्टिकेशन कुर नहीं दिया तो सरre Inquiry नहीं दिया तो सरre Innspection Inquiry Inspection both साथ में सह वो नहीं हुआ तो सरre उसकी Bisist प्लेग si? और 2020-22 में Fox Limited या मालों Investigation चालो ऊए 2021-22 में चालो हुआ मालों यहान नहीं चालो हुआ मालों लंबा time लग गया company को inquiry inspection करने में मालों example समझचन example लंबा टाम लगया और Investigation चालो हुआ यहाँ पह सब section ने क्या बोηए अब मालो इस कंपनी में सर यहाँ पर है एंट लिमिटेड X Y Z लिमिटेड PQR लिमिटेड देखो सर इस सेक्शन ने क्या बला सर कंपनी पावर और इंस्पेक्टर किसके पास इंस्पेक्टर सर पहला कोशन मैं पूछाँ आप से रिलेट अट टाइम सर ताइम सर देखो यह भी तो रिलेटेड है ऑक्स लिमिटेड और फॉक्स लिमिटेड क्या इसका भी इन्विस्टिकेशन होगा नहीं सर इसका नहीं होगा जो जिस टाइम कब डेटा खुला इस टाइम का फ्रॉड हो रहाना इस स्टाइम के बेसिस पर कॉल फॉट इंफ इंविस्टिकेशन होगा ना कि अभी पता चला कि तो ऐसा रहेगा सर अधर कंपनी में तो कोई जोड़ना ही नहीं चाहेगा फिर तो कभी कंपनी में में यही सब ऐसा है क्या बोला सार दो इस टाइम में सार इस टाइम में इस टाइम में आपकी कौन-कौन सी holding subsidy थी ना और जिस टाइम का आपका investigation होना जिस टाइम के basis of record के basis पे पहले call from information होता है उस basis से inquiry होता है फिर उस basis पे investigation होता है तो इस साल क्या आपका होना सार इसका होना सार इस इनका की होगा सर यह तो बैचार अभी नए-ने जूरे आप से ऐसा रहेगा तो पराना अदमी को लेना चालू कर दो गाप उस तर यही बोला सर और चलो एक लाइन मैं समझाता हूँ इस figure पाएंगे देवो पहला क्या बोला सार देवो क्या बोला सार जल्दी बताता हूँ if an inspector appointed under section 212-13 इसमें क्या होता है investigation के लिए होता है consider it necessary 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 he can also investigate affairs of Watson affairs of anybody corporate which or has which is or has at any relevant time so you do these are those of the only scale adding it at any relevant time being company subsidiary you're holding has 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 at any relevant time company का क्या था सर सब्सेडिया होल्डिंग प्रीवेस पीछे आते सर्थ हो सब्सेडिया बता है यहां पे सर्ट मालो भूस लिमेटेड क्या था सर्थ और सर्फ ल्डिंग तसर्वेल होल्डिंग था सर्फ तो तो हमारे सारे सबसेटी का क्या होगा इंवस्टीकेशन होगा सर सर एनी बॉडी कॉपेट कोई भी कमपनी जो आपकी क्या है उस टाइम एट रिलेवन टाइम जो भी आठ दो याठ नो की फाइल खुली है कि उस में आपने जोल किये डो यार नॉमें को भी हम डोक्मेंट शुमें सब्सक्राइब विवस्ट थो और किसका लिछ नों में तो चोन नॉड़े वे थे नौस कंपनी से कि चलो आप तुमारी बिन वीन श्टीकेशन होगा ठीकर सब्सक्रांग और किसका सरी इंवस्टीकर स at any relevant time being managed by wording साफ इसा managed by किसके दोरा देखो simple यह बुल्स लिमिटेड इसका MD Mr. A Mr. A Sir कब है साथ नो फाइल उसमें खुली है Mr. A है न सर एक कंपनी चलाते थे इसका नाम था मालो ABC Limited तो सर यही बोला सर कोई भी body corporate which has been at rainy है सर पास की बात करता सर जो भी आर्ट नो का डॉकमेंट खुलाना at any relevant time being managed बाई किसके दोड़ा manage भाई या तो MD manage कर रहा है मालो Mr. A manage कर रहा है कोई कंपनी या कोई भी body corporate Mr. A manage कर रहा है इस बूस लिमिटे जिसका investigation हो रहा था इसका investigation हो रहा था इसका MD कौन था सर Mr. A उसका manager कौन था Mr. C ये दोनों जो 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 company run कर रहा है सर इस company का भी क्या होगा सर इस company क्या होगा सर इस company का investigation होगा मलब कहते हैं सर आपका MD जहां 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 जो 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 company investigation कर सकते हैं ठीक है सर और सर और सर और सर और सर इनी परसन तर यह दो यह आमनों अल्यटी पीछे पर त्रीक है और इनी परसन हो इस और है कि दो सब्सक्राइब बोल दिया है यह पड़े हुए सब्सक्राइब आठ दो यानों मालों MD था कि ABC कि अब आगे दो जार कि बीस दो जार इकीस दो हजार बाइस अब एमडी है बी एंड सी बट ए बोला मैने तो 2019 में रिजाइन मार दिया था भाई नहीं जो तुम 2008-2009 में कांट कियो ना सर इनी परसन हुए जो अभी है और है जो थे एट एट एनी रिलेवन टाइम अपने रिलेवन टाइम दो याट-2009 में सर एक चीज़ करे लिए ना सर यहां पर इनका भी होगा ठीक है सर यहां पर वर्डिंग सर्ण मैं मिस कर गया था यहां वर्डिंग था सर इस तर ठीक है इनका होगा ठीक है बट इनका होगा ठीक है बट इनके लिए था सर यह बोल देना सर अब हम कंपनी के सथ एस्सेट नहीं है सर इनका होगा इनका होगा ठीक है बट इनके लिए था सर यह बोल देना कि 28-29 में के बाद कि हम 266 में तो इससे एस्सेट हट गया थे बुल्स नहीं भाई तुम रिलेवेंट टाइम में तो थे इनके साथ बुल्स लिमेटे के साथ तो इनके लिए था सर जो प्रीविए सम इंप टम स्वरी वो तो इशू हो गया था ठीक है ठीक है तो इसको भी देखना में आप है जो भी कंपनी का उस टाइम पर एम जी मैंजर था यह नहीं हो सकता हूं भाई मैं नहीं हो सकता हूं भाई तुम हो सकते हो 29 में तुम भले रिजाइन मार दिये भाई तुम्हें भी देना पड़ेगा क्योंकि तुम 2008-2009 में क्या थे एमडी थे ठीक है क्लियर करते है इसको सिंपल सी बात एक बार क्लियर कर लेते हैं देखो पावर इंस्पेक्टर एक रिलेटर कंपनी कर सकता है रिलेटर कंपनी मतलब अभी वाली भी यह सबसेट्री और इस ताइम में जो जो रिलेटर थी ना भले ये बात में बोले कि भाए अब हम रिलेटर नहीं है अब का बात निया है तुम पहले थी ना रिलेटर नलेटर तुम्हारा इं Grade इंविस्टिगेशन हो ठीक है और इनका वी होगा सब से और संदॉven तुम्हारा MD सब business run कर रहा था ना या company run कर रहा था इनका भी होगा सर इंवस्टिकेशन और सर और इनी परसन जो भी परसन जो भी आदमी MDO manager director हो जो company के साथ associate था इस time में जिस time में fraud हुआ और वह बात मैं के बोले ना कि मैंने design कर दिया company से भाई तुम resign कर दिया तुम क्या मतलब तुम फ्रॉट करें भागने का में मकसद तुम्हारा रिजाइन करने के लिए इस ताइम में तुम कंपनी के साथ थे ना अब तुम अब पी एमडी उस time में जिस time का वो documents निकला आया फ्रॉड वाला उस time जो भी एमडी का मनेजर company run कर रहा था वो सारी company का इंवस्टिकेशन होगा अभी वाले एमडी मनेजर रन कर उनका नहीं होगा ठीक है यहां पर साफ उनका नहीं होगा सी में कर साथ कोई भी परसन उस time पर company का employee md डारेक्टर था जो अब बले design कर चुका बट उस time था सर उसका भी इंवस्टिक इंवस्टिकेशन होगा बढ़िया सर इसके लिए यह सारा investigation कर दिनले डिटे पार्टी के लिए एक वाड़ी आ दखना प्रायर अप्रूवल ओफ सीजी इस रिक्वाइर मतलब सर इन तुम रिलेटे कंपनी का ऐसा ही जाके investigation नहीं कर सकते सीजी का permission चाहिए चाहिए तुम्हें जैसे 209 में थाना सर सर्सीज नहीं कर सकते हूं पर इस पेशल कोट का permission चाहिए चाहिए तो यहां पर तुम रिलेटे कंपनी के बारे में तुम मालों 282 या नौ कि रिलेटे कंपनी पास जा रहे हो वह बुले है किस बेसे सब्सक्राइब का अप्रूवल ले किया है तो यहां पर जो बी कि 2020 2019 में डिलेटे कंपनी का तुम या डिलेटे पाट्डी का जो इससे ने सकता है यहां से ठीक है सर, सर 220, सर 220 क्या है सर, 220 है सर, सीजर of documents by inspector, सर ये सर, सीजर documents सर ये तो लग रहा है, 209 जैसा सर लग रहा है, हाँ भाई, इसमें similarity क्या है, मैं ये बता हूंगा आपको, ठीक है, देखो सेम है सर, सीजर करना है, यहाँ भी documents क्या, inspector को लग रहा है, कुछ तोड़, फॉर, falsified, multiplied, destroy होने वाला है, किसी भी company, secretary का, documents, CS का, documents, same 209 हो वाला है, सर, जाके inspector क्या सकता है, search, seize कर सकता है, documents को, ठीक है सर, ठीक है सेम एस, 209, अब जहाँ जाट, वह ना सर, सर, दो समय, approval, of special court, is required, यहाँ पर सर, no approval, सर, no approval, सर, यहाँ दखना सर, no approval, सर, यहाँ पर क्या हो रहा है, सर, यहाँ पर क्या कर रहा है, सर, सर, यहाँ पर क्या कर रहा है, सर, यहाँ पर क्या कर रहा है,左, कर दो कोई special court नहीं चाहिए, तो यह पहला difference है, सर, कोई special court नहीं चाहिए और यहाँ पर on the basis of investigation चल ला रहा है, यहाँ पर special court का permission मांग रहा था, जार नहीं चाहिए, अब बोला तुहारा already fraud पदा चल चुका अब तो बस धूंड रहे सबूत यहां पर क्याता है यहां पर पता नहीं चाहिए अप्रूबल ठीक है सर और क्या था सिंपल यहां क्या था लॉक्स दॉक्मेंट्स ऐक्सप्टू डिस्ट्वर्न वाले था है यहां पर क्या था साथ सेम अधिक अलब फॉल्सिफाय मुल्टिफाय दिस्ट्रॉइ क्या सर बॉक्स अन्विक्स अंग अगान सवर्केशन सब्सक्राइब आप तो सथी यह जो चेट दो सब्सक्राइब अन ना call for information यह सर इंक्वाइडी इस बिसस्पर हम सर्चीजर किया इसलिए हमने स्पेशल कोड का परमीशन लिया यहां पर क्या है यहां पर क्या सर दूरिंग इंवेस्टिकेशन चल ला है तुम्हारे हाथ तुम सब्सक्राइब से क्या परमीशन लें जाओगे दूरिंग इंवे इंवेस्टिकेशन हो ले सर सीज पर ना सर यह स्पेशल कोड फरमीशन नहीं लगेगा और क्या था सर यहां क्या सर 180 देश्टिकेशन में सर देखना सर इंवेस्टिकेशन क्या सर तिल कंक्लूजन आफ इंवेस्टिकेशन भाई मैंने क्या बोला स्टार्टिंग से इंक्वारी इंस्पेक्शन के बेसिस पर तुम 180 दिन प्लस 180 दिन दे सकते हो अगे जस्टिफाइड है तो यहां पर क्या है सर तुम्हारे वह शॉफ्ट तूल था कॉल फर इंवेस्टिकेशन थोड़ा सॉफ्ट था उससे थोड़ा हलका हाट आया इंक्वारी इंस्पेक्शन अब आया तुम्हारा इंवेस्टिकेशन चल लाए भाई यहां पर तुम्हें कोई 180 देस वालना तुम्हें पता है तुम्हें फ्रॉट किये वे अब तुम्हें कोई दॉक्मेंट मिटाद होगे तो यार फिर तो बहुत दिक्कत हो जागे हम वोला तेल कंक्लोजन आप इंवेस्टिकेशन हम क्या कर सकते हैं सीज कर सकते हैं थीए ज़्यार करना इख रख़चए लोहज समस्क्मेट दोर्स वे क्वर समस्क्राइब वाले तें यहां पर किसका सर सिंपल सीय एसीय में जो भी है यहां भी सीय च्रीव यह क्या था अन डे बेसे बहुत सचेट दो साथ के बेसे पे 209 होता था ये क्या हो रहा है ये डिविद्ध रूइट सब्सक्राइब है वो दो सभार लग चुका है कंपणी बेदो सब बारा लग चुका है त्रेयों ट्रैमिल ओडर देता है सभी इंविस्टिकेशन लग चुका है दिविडिंग इंविस्टिकेशन चल ला है और सर यह 180 दिन 116 दिन के लिए होता है क्यों सब्सक्राइब कर दिया इनी बॉडी कोर्पेट्ट विच इस और है अभी जो भी बॉडी कोर्पेट्र डिलेटर कमपनी तो वह भी हुई और हैस मतलब उस टाइम जो डिलेटर कमपनी थी अब यह नहीं बो सकती कि हम अब रिलेटर नह अब नहीं हो कोई दिक्रत नहीं उस टाइम थे नहीं जब 2008-2009 में फ्रॉड हुआ तब भी तुम रिलेटर कमपनी हो तब यह सब किसमें कब हो सकता है जब सीजी का अप्रूवल हो ठीक है आज के रिवाइस करते हैं नोट्स में प्रॉपर बनाए वे होप्स आपको नोट् नोट्स बताना ओल देवेट सर्ट नाइट ठीक है